जय हिंद। इस वीडियो में बात करेंगे एनसीएल रिसर्च कंपनी के बारे में, जिसका पूरा नाम है NCL research and financial services limited. देखिए, बात इस पर भी होगी कि जिन निवेशकों का पैसा इस कंपनी में फंसा हुआ है उन्हें क्या करना है, उनकी आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए, लेकिन उससे भी ज़रूरी बात कि आखिर पैसा फंसा क्यों हुआ है, क्या इस कंपनी के फंडामेंटल में कोई दिक्कत है, मैनेजमेंट में कोई समस्या है, या निवेशकों ने कोई गलती की है जिसकी वजह से उनका पैसा फंसा हुआ है। तो ज़्यादा देर नहीं करते, सीधे मुद्दे पर चलते हैं और काम की बात वीडियो में ही करेंगे। देखिए, एनसीएल रिसर्च जो कंपनी है, जैसे कि नाम से स्पष्ट है कि फाइनेंशियल सर्विसेज देने वाली कंपनी है। उन्नीस सौ पचासी में इसका स्थापना हुआ था, लेकिन कायदे से देखें तो जब से इसका स्थापना हुआ था तब से लेकर अब तक ये कंपनी प्रयासरत और संघर्षरत ही है, अभी तक मुकाम पर पहुंची नहीं है। फाइनेंशियल सेक्टर से कंपनी बिलोंग करती है क्योंकि यह एक एनबीएफसी कंपनी है, यानी कि non banking financial companies, bank की तरह ही ये सेवाएं देती हैं इस तरह की कंपनियाँ। देखेंगे तो लोन वोन प्रोवाइड करती है और लोन पर जो इंटरेस्ट मिलता है उससे इसका कमाई होता है। लेकिन उसके अलावा चूंकि फाइनेंस का सेक्टर इस कंपनी बिलोंग करती है तो इन्वेस्टमेंट का काम भी करती है, कैपिटल मार्केट में पैसा लगाती है। देखिए, मार्केट कैप है सिर्फ लगभग बावन करोड़ के आसपास रुपया, अभी का मार्केट कैप वर्तमान का बता रहा हूँ। और शेयर प्राइस देखेंगे तो अड़तालीस पैसा जो आज के दिन का इस कंपनी का करंट शेयर प्राइस है वो है। देखिए, आपको पता है कि बावन वीक का जो इसका हाई है, जो साल भर का हाई है, वो इसी साल इसने जनवरी में लगाया था, तकरीबन चार रुपये के आसपास इस कंपनी का शेयर प्राइस पहुंच गया था। और जब कंपनी का शेयर प्राइस चार रुपये था तब पता है इसका मार्केट कैप कितना था, उस समय इसका मार्केट कैप था सौ करोड़ से भी ज़्यादा। अब समझिए मार्केट कैप निकलता कैसे, जैसे आप समझिए कि जो टोटल कंपनी का शेयर है, जितना नंबर ऑफ शेयर है, उससे जब वर्तमान शेयर प्राइस में आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कंपनी का मार्केट कैप निकल कर आता है। इससे एक बात तो स्पष्ट हो गया कि जितना ज़्यादा कंपनी का शेयर प्राइस रहेगा उतना ही ज़्यादा कंपनी का मार्केट कैप रहेगा। इसीलिए जनवरी में जब इसका मार्केट कैप सौ करोड़ था, सॉरी, जब इसका शेयर प्राइस चार करोड़ था तब इसका मार्केट कैप सौ करोड़ के आसपास था। देखिए, मार्केट कैप कंपनी का ज़्यादा होना ज़रूरी है, क्योंकि ये जब तक मार्केट कैप ज़्यादा नहीं रहेगा ना, इसके ऊपर पेनी स्टॉक का तमगा लगा रहेगा, और जिस स्टॉक के आगे पेनी शब्द लगा रहता है ना, तो बड़े निवेशक उसमें इन्वेस्टमेंट करने से डरते हैं, घबराते हैं। अब यहाँ समझिए, अगर आप ग्राफ में देखेंगे तो देखिए कि जनवरी के बाद से इस कंपनी का शेयर प्राइस कंटिन्यू है डाउन गया है, और अभी इसका जो अगला सपोर्ट लेवल निकल कर सामने आ रहा है, जहां पर उम्मीद है कि जाकर इसका गिरावट ठहर जाएगा, वो है अड़तीस पैसा के आसपास। यानी कि यहाँ से हो सकता है प्राइस ऊपर जाए, हो सकता है, अभी कोई गारंटी नहीं है, ये डिपेंड करता है अभी आने वाले समय में इसका जो क्वार्टर टू का नतीजा आने वाला है और फंडामेंटल बेहतर हो जाए इस पर। अब समझिए कि इस आखिर इस गिरावट के पीछे का कारण क्या है, किस रीजन से इसके प्राइस में कंटिन्यूअस गिरावट हो रहा है। सबसे जो पहला कारण है वो है बैड मैनेजमेंट। मैनेजमेंट कंपनी का खराब है, सबसे और सबसे पहला और मेन कारण यही है, इसके बारे में मैं आगे बात करूंगा। दूसरा है वीक फंडामेंटल। अब चूंकि पेनी स्टॉक है तो फंडामेंटल तो स्ट्रांग रहेगा नहीं, मतलब जितना होना चाहिए उतना। अब समझिए, दूसरा तीसरा जो कारण है वो है पुअर सेल्स ग्रोथ। कंपनी का जब सेल्स और या जो सर्विसेज होते हैं वो जब उसमें कमी आती है तभी फंडामेंटल वीक होता है, और ये फंडामेंटल वीक होता है सिर्फ बैड मैनेजमेंट होने के चलते। अब यहाँ समझिए, जो मैंने कहा ना मैनेजमेंट इसका अच्छा नहीं है, इसके पीछे की वजह मैं बता रहा हूँ। मार्च के क्वार्टर का जो रिजल्ट आया था, आपको पता है एक साल में चार क्वार्टर होते हैं और हर एक क्वार्टर का रिजल्ट तीन तीन माह पर आता है। तो मार्च में सबसे लास्ट क्वार्टर यानी कि क्वार्टर फोर का रिजल्ट आता है, उसमें कंपनी का रेवेन्यू हुआ था लगभग उनसठ लाख यानी कह सकते सत्तर लाख रुपए के आसपास। और जब सत्तर लाख रुपए कंपनी को आमदनी हुआ तो उसमें से कंपनी ने अपने बिजनेस पर खर्च किया सिर्फ आठ लाख रुपया, कोई बुराई नहीं है। लेकिन जब जून के क्वार्टर में यानी कि जो क्वार्टर वन का रिजल्ट आया दो हज़ार बाईस का, उसमें कंपनी को रेवेन्यू प्राप्त हुआ सिर्फ अड़तालीस लाख रुपया, लेकिन कंपनी ने खर्च कितना किया था, एक करोड़ तेरह लाख रुपया। और ये मैं सिर्फ अभी एक आ, कह सकते हैं क्वार्टर का आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, हो सकता है ऐसा पहले भी हुआ हो, लेकिन ये कतई ठीक नहीं है कि आमदनी से अधिक खर्चा किया जाए, खासकर एक पेनी स्टॉक में, क्योंकि इसके पास कमाई का कोई दूसरा साधन होता नहीं है। और इसके अलावा अगर प्राइस के और नीचे जाने की बात करें तो देखेंगे उसमें है कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन होता है वो जून के क्वार्टर में माइनस एक सौ पैंतीस परसेंट आ गया। माइनस ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन का मतलब हुआ कि यदि कंपनी सौ रुपये का कोई प्रोडक्ट बेचती है तो उस पर कितना परसेंट उसका मुनाफा हुआ। यहाँ माइनस में है, यानी कि सौ रुपये का चीज़ बेच रही है तो उससे ज़्यादा उसको उस प्रोडक्ट को बनाने में लॉस हो जा रहा है, उस सर्विसेज को देने में लॉस हो जा रहा है। दूसरा कारण है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, इसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं क्योंकि टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है। तो देखिए ये भी माइनस में सतहत्तर लाख का कंपनी को लॉस हुआ है, क्वार्टर टू की यह बात है, अब सॉरी क्वार्टर वन की बात है। और यहाँ पर देखेंगे तो कंपनी का जो रिजर्व है वो भी कंटिन्यूअस मतलब डिक्रीज हो रहा है, जबकि रिजर्व कंपनी का बढ़ना चाहिए, लेकिन कम होकर सिर्फ लगभग पाँच करोड़ के आसपास रह गया है। और प्रमोटर्स धीरे धीरे इसमें से भाग रहे हैं, प्रमोटर्स अपना बुरिया बिस्तर समेट के इस स्टॉक से निकल रहे हैं। तो मेरा आपसे ये गुजारिश रहेगा कि यदि आपका इन्वेस्टमेंट है इस कंपनी में तो आप बस क्वार्टर टू का नतीजा आने तक इंतजार कर लीजिए। नतीजे अच्छे आते हैं और शेयर प्राइस ऊपर जाने की उम्मीद होती है तब आप बने रहिएगा, वरना जल्दी से आप भी बोरिया बिस्तर समेट के इस स्टॉक से बाहर निकल जाएगा। बचा हुआ पैसा किसी अच्छे स्टॉक में, छोटे कंपनी में ही सही, लेकिन जिसका फंडामेंटल थोड़ा बेहतर हो और जिसके शेयर प्राइस में तेजी आने की उम्मीद हो उसमें लगा दीजिएगा, आपका लॉस रिकवर हो जाएगा।